Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Bolsheviks एंड Mensheviks. क्या है Bolsheviks और Mensheviks? पिछले वीडियो को जरा रिकॉल करो। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि लेनिन की सोच कुछ अलग थी, ठीक है। अब इस अलग सोच के कारण क्या होता है कि चीजें और बदल जाती हैं। कैसे बदलती है वो मैं आपको समझाता हूं। अभी ये स्पेसिफिक वीडियो बनाने के पीछे कारण क्या है, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, what are the difference between Bolshevik and Menshevik, ठीक है, एक्सप्लेन बॉल्शेविक, एक्सप्लेन मेंशेविक, इस तरह से क्वेश्चन आ जाते हैं 1 मार्क्स में, 3 मार्क्स में। तो अब आपको ध्यान रखना है, इस वीडियो में आपको उस क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। क्लियर है? हम क्या पढ़ रहे हैं, मतलब ब्रॉड हेडिंग हमारी वही है, सोशलिज्म इन रशिया, कि रशिया में किस तरह से सोशलिज्म धीरे धीरे अपनी जड़ें फैलाता जा रहा है। पार्टीज बन गई थी, अब उन पार्टीज में कैसे स्प्लिट होती है अलग अलग, वो मैं आपको समझाता हूँ। जो हमारी पार्टी थी Russian Social Democratic Workers Party, ठीक है, तो इस पार्टी में क्या होता है, इस पार्टी में एक स्प्लिट देखने को मिलता है। स्प्लिट यानी इस पार्टी के दो पार्ट्स हो जाते हैं। कौन कौन से होते हैं दो पार्ट्स? एक बॉल्शेविक हो जाता है और दूसरा हो जाता है मेंशेविक। बॉल्शेविक क्या होता है, मेंशेविक क्या होता है? तो एक बात बताता हूं मैं आपको, रशियन लैंग्वेज में बॉल्शेविक का मतलब होता है मेजोरिटी और मेंशेविक का मतलब होता है माइनॉरिटी। तो अब आप समझ ही गए होंगे कि ये जो बॉल्शेविक है, ये जो हमारी पार्टी थी Russian Social Democratic Workers Party, इस पार्टी का मेजोरिटी पार्ट है और ये जो है ये इस पार्टी का माइनॉरिटी पार्ट है। तो स्प्लिट होने के बाद में इस तरह से कुछ बढ़ जाते हैं, लेकिन ये रशियन लैंग्वेज में मेजोरिटी माइनॉरिटी कहा जाता है। अगर समझे तो कभी कभी मेंशेविक के पास भी ज़्यादा स्ट्रेंथ हुआ करती थी, कभी कभी बॉल्शेविक के पास में ज़्यादा स्ट्रेंथ हुआ करती थी। फिर दोनों में अल्टीमेटली लेकिन जीत कौन जाता है, अल्टीमेटली जीत जाती है बॉल्शेविक पार्टी। ठीक, आइए स्टार्ट करते हैं। तो पहले बॉल्शेविक को समझते हैं। तो बॉल्शेविक वाला जो पोल था उसे लीड कौन कर रहा था? बॉल्शेविक वाले पोल को लीड कर रहे थे लेनिन। लेनिन का क्या मानना था? Majority faction headed by Vladimir Lenin, ठीक है, व्लादिमीर लेनिन लीड कर रहे थे। ये नाम है अंकल का, बहुत सी बार देख चुके हैं फोटो भी और नाम भी याद हो गया होगा आपको। अब he believed that party should be disciplined and should control the number and quality of its member. इनका ये मानना था, सिंपल सी चीज थी कि जो Russian Social Democratic Workers Party है, इस पार्टी को क्या किया जाए, इस पार्टी के मतलब ऐसा नहीं कि सबको लेते जाओ आप, क्वालिटी मेंबर होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप सबको अपनी पार्टी में जोड़ लो, क्वालिटी मेंबर होना चाहिए। उसी के साथ साथ में कुछ जैसे इनके ओपिनियंस ये थे कि workers should be the force of revolution, peasant पे ज्यादा फोकस नहीं करते। तो इस पर्सपेक्टिव से क्या है कि लेनिन का एक अलग माइंडसेट था और उस माइंडसेट को फॉलो करने वाले एक अलग लोग थे, और जो मेजोरिटी फैक्शन था वो इनके साथ था, लेनिन के साथ में, ठीक है। फिर अगर देखें इधर मेंशेविक वाला, तो आपकी बुक में नहीं दिया, फिर भी मैं आपको जनरल नॉलेज के लिए बता रहा हूं ताकि आप रिलेट कर पाओ। तो जो दूसरे बचा हुआ फ्रैक्शन था, another faction of the party headed by Julius Martov, ये है जूलियस मार्टोव। तो ये लेनिन के अगेंस्ट में आवाज उठाते, बोलते कि नहीं नहीं लेनिन का ऐसा बोलना ठीक नहीं है, पीजेंट्स को भी जोड़ो, जितने लोग जोड़ सकते हो उतने लोग जोड़ो। जर्मनी में जिस तरह से सोशलिज्म का काम चल रहा था, बोल रहे थे कि हम जर्मनी वाली लाइन पे काम करेंगे, ठीक है। तो ही मतलब इनके जो फॉलोअर्स थे मेंशेविक के, जूलियस मार्टोव के, तो they believed that party should be open to all as in Germany. Germany की जो हमने देखा था जर्मन सोशल वर्कर्स पार्टी जो थी, तो उस पार्टी से क्या था, उस पार्टी से रिलेट करते थे, बोलते थे कि हाँ वैसी पार्टी बनाना है अपने को भी। तो उसके चलते क्या है कि अब एक विंग है the Russian Social Democratic Workers Party, अब इसका एक माइंडसेट होना चाहिए, अलग अलग लीडर्स होंगे, अलग अलग सोच वाले, तो उसके चलते क्या होगा, उसके चलते कहीं ना कहीं डिस्पैरिटी डेवलप हो जाएगी। डिस्पैरिटी ऐसे डेवलप हो जाएगी कि ये कुछ और कहेंगे, ये कुछ और कहेंगे। अब दोनों का जब अलग अलग ओपिनियन होगा, अलग अलग बात होगी, तो उसके चलते कंफ्लिक्ट्स होते थे, ठीक है। तो ये वही कंफ्लिक्ट के चलते स्प्लिट होता है। स्प्लिट कब होता है? This split happened in 1903। तो 1903 में स्प्लिट हो जाता है इस पार्टी में, the Russian Social Democratic Workers Party। और उसके चलते क्या होता है, उसके चलते दो ब्लॉक्स बन जाते हैं, दो ब्लॉक्स बन जाते हैं, बोल्शेविक का और मेंशेविक का, ठीक। यहाँ पे एस लगा देते हैं, तो बोल्शेविक्स का एक ब्लॉक बन गया, एक मेंशेविक्स का ब्लॉक बन गया। और बोल्शेविक को लीड कर रहे थे व्लादिमीर लेनिन, और जो मेंशेविक पार्टी थी, मेंशेविक ब्लॉक था, उसे लीड कर रहे थे कौन, जूलियस मार्टोव। ये हो गया, यहां तक समझ में आ गया। तो अब इसे रिलेट करो कहां आपने पिछले वीडियो से कि सोशलिज्म हम जो यूरोप देख रहे थे, तो वहां पे हमने देखा क्या कि यूरोप में आइडियोलॉजी के चलते पार्टीज बनना स्टार्ट हो गई है। वर्कर्स ने भी कुछ बनाया, पीजेंट्स ने भी कुछ बनाया, फिर और ज्यादा आइडियोलॉजी के अंदर घुसते चले गए तो कुछ लोगों ने अलग अलग सेक्शन बना लिए। अब हम देखते हैं कि मेंशेविक उतना आगे नहीं बढ़ पाएगा जितना बोल्शेविक बढ़ पाएगा, ठीक है। तो यहां तक हम कहानी ले आए कि किस तरह से जो सपोर्ट है सोशलिज्म का वो रशिया में भी बढ़ गया, ठीक है। मैंने अभी शायद पहले यूरोप कह दिया तो उसे रशिया करेक्ट कर लीजिएगा। तो रशिया में भी क्या है, वो सपोर्ट बढ़ जाता है, क्लियर है। तो ये सारी चीजें हो गई है। अब हम आगे देखेंगे कि आगे किस तरह से जो कोर्स है वो कैसे इवॉल्व होता है, कैसे चीजें बदलती है। तो जो पहली बार जो रेवोल्यूशन कह सकते हैं या फिर कह सकते हैं कि जो पहला फोर्स देखने को मिला था जो चेंज की डिमांड कर रहा था, वो आता है 1905 में। 1905 में क्या होता है, उसका एक जो बैकग्राउंड है वो मैं आपको अब Next video में बताने वाला हूं, क्लियर है। तो इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशियल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। magnetbrains.com पर क्लास 4th से क्लास 12th तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अवेलेबल हैं, जिन्हें आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हो, डाउनलोड कर सकते हैं। Feel free to visit our official website magnetbrains.com। मिलते हैं Next video में। Thank you very much.